नमस्कार किसान साथियों, आपके अपने चैनल Behror Integrated Farming से मैं धर्मवीर यादव। आज का टॉपिक है इंटीग्रेटेड फार्मिंग में ट्रेनिंग से रिलेटेड। काफ़ी टाइम से मैं देख रहा हूँ, मेरे पास काफ़ी कॉल्स आ रही हैं कि ट्रेनिंग के लिए लोग कह रहे हैं कि सर ट्रेनिंग कंडक्ट करिए। मैं लॉकडाउन से पहले ट्रेनिंग देता था, लेकिन उसके बाद से मैंने कोई ट्रेनिंग कंडक्ट नहीं की है। पर काफ़ी कॉल्स आ रही हैं, इसलिए मैंने अब कुछ टाइम निकाल के और डिसाइड किया है कि 30 और 31 अक्टूबर को हम ट्रेनिंग रखेंगे। तो दोस्तों, वीडियो इसको पूरा आप देखिए, मैं आपको बताने वाला हूं कि किसी चीज़ की ट्रेनिंग हम रखने वाले हैं। जैसा कि अभी आप देख रहे हैं कि ये मशरूम की झोपड़ियां हैं। तो 30 तारीख को हम मशरूम की ट्रेनिंग रखेंगे, यानी कि मशरूम मशरूम कल्टीवेशन कैसे करना है, बटन मशरूम कल्टीवेशन कैसे करना है, ऑयस्टर का कैसे करना है, इसके ऊपर हम ट्रेनिंग सेशन रखेंगे। 30 तारीख का पूरा दिन मशरूम और जैविक खेती प्लस पोल्ट्री, ये दो तीन चीज़ों पे हमारा डेडिकेशन रहेगा पूरा। हम थियोरेटिकल की जगह प्रैक्टिकली सारी चीज़ें हम इस पे डिस्कस करेंगे। मेरे पास जो भी कॉल्स आती हैं मैं उनको बताता हूं कि आप अपने नियर बाई से आप ट्रेनिंग ले सकते हैं या गवर्नमेंट इंस्टीट्यूट से वगैरह से ट्रेनिंग ले सकते हैं, या मेरे वीडियोस देखकर भी आप समझ सकते हैं कि किस तरह हमें ये फार्मिंग करनी है। बट अगर फिर भी नहीं आपको समझ आता है या आपको ट्रेनिंग ही लेनी है तो आप मुझसे संपर्क कर सकते हैं तीस इकतीस तारीख के लिए। दूसरी ट्रेनिंग हम रखने वाले हैं मोती पालन की। जैसा कि तालाब मेरा देख रहे हैं और इसमें मैं मोती पालन और मछली पालन दोनों करता हूँ। मोती पालन के साथ साथ मैं मार्च से और नवंबर के बीच जो जो अपनी पंगास मछली होती है वो तालाब में डाल के रखता हूँ। तो मोती पालन की ट्रेनिंग हम 31 तारीख को रखेंगे, जिसमें कि मोती पालन से रिलेटेड सभी चीज़ें हम डिस्कस करेंगे। मोती पालन में पानी की जो भी नॉलेज होती है वो हम सब शेयर करेंगे। सीप के बारे में डिटेल जानेंगे, सीप की सर्जरी वगैरह के बारे में डिटेल जानेंगे। तो 31 तारीख को हम मोती पालन की ट्रेनिंग रखेंगे। जो भी किसान साथी इंटीग्रेटेड फार्मिंग की ट्रेनिंग लेना चाहता है वो 30 और 31 तारीख को दोनों दिन ट्रेनिंग सेशन को ज्वाइन कर सकते हैं। और जो सिर्फ मोती पालन की लेना चाहते हैं तो वो इकतीस तारीख को आ सकते हैं। और जो मशरूम वगैरह से रिलेटेड लेना चाहते हैं तो वो तीस तारीख को आ सकते हैं। जैसे कि अभी ये देख रहे हैं आप जैविक खाद के बारे जो वीडियोज़ में आ रहा है आपके सामने, तो तीस तारीख को ही मशरूम के साथ हम जैविक को भी शामिल करने वाले हैं। यानी कि जैविक जो प्रोडक्ट हैं, जैविक खाद कैसे बनाया जाए, उसके अलावा सुपर कंपोस्ट वगैरह जिसको कि नाडेफ पद्धति से कंपोस्ट बनाया जाता है वो कैसे बनाया जाए। और इधर देख रहे होंगे वो मटके रखे हुए हैं, इनमें आप वर्मी वास वगैरह कैसे बनाएं, इन सब चीज़ों के ऊपर हम integretedFraming की तीस तारीख को ट्रेनिंग रखने वाले हैं। कोशिश करिए कि आप दोनों दिन की ट्रेनिंग ज्वाइन करें, क्योंकि ये मिला जुला सेशन रहेगा, क्योंकि इकतीस तारीख को भी हो सकता है एक दो घंटे के लिए हम और चीज़ों को भी डिस्कस करें। तो दो दिन की ट्रेनिंग है, आप दो दिन की ट्रेनिंग में आप शामिल होकर संपूर्ण जानकारी हासिल कर सकते हैं कि कै-, किस तरह से हम चीज़ों को, अपनी वेस्ट को भी हम कैसे मैनेजमेंट करके और वेस्ट से भी हम सर्कुलेशन करके और अपना कुछ इनकम सोर्स बढ़ा सकते हैं। उसी में हम साथ में जो अपना ये देसी पोल्ट्री फार्म देख रहे हैं, इसके बारे में भी बात करेंगे। देसी पोल्ट्री फार्म का integretedFraming में कैसे यूज है, और उसके अलावा जो हमारी गाय भैंस पशु वगैरह होते हैं उनका कैसे हम चीज़ें सर्कुलेट करते हैं, इन सब चीज़ों के ऊपर हम डिस्कशन करेंगे। और मोस्टली इकतीस तारीख को हमारा जो है पर्ल फार्मिंग पे ही डेडिकेशन रहेगा और तीस तारीख को हमारा मेन डेडिकेशन रहेगा मशरूम और पोल्ट्री फार्मिंग पे। उसके अलावा हम बागवानी वगैरह के बारे में भी बात करेंगे। ये जैसा आप देख रहे हैं कि ये मेरा फार्म है, फार्म में ही ये बाग लगा हुआ है। यहाँ इधर देखिए हल्दी वगैरह के पेड़ लगे हुए हैं। तो अभी इसमें कुछ चीज़ें और लगानी है। ये जैसे नाडे पद्धति से बना हुआ सुपर कंपोस्ट देख पा रहे हैं, ये सामने जो सुपर कंपोस्ट है ये कैसे क्या बना, कितने टाइम में बन जाता है, कैसे बनाना चाहिए। उसके अलावा अजोला वगैरह है और बागवानी में जो, अ, मिक्स क्रॉप वगैरह कैसे लगाएँ, उसके अलावा वेजिटेबल्स वगैरह के बारे में बात करेंगे। तो यानी कि एक कंप्लीट सेशन रहेगा जिसमें हम ऑलमोस्ट प्रैक्टिकली चीज़ों के बारे में बात करेंगे। अगर आपको थियोरेटिकली पढ़ना है तो थियो-, थियोरेटिकली मैं आपको बुक्स वगैरह के, के रेफरेंस दे सकता हूँ, लेकिन एक, अ, फार्मर को, अ, थियोरेटिकल से, अ, ज़्यादा उसको एक प्रैक्टिकल नॉलेज की जानकारी की ज़रूरत पड़ती है। थियोरेटिकल और प्रैक्टिकल में काफ़ी फ़र्क होता है। जब हम प्रैक्टिकली कोई चीज़ करते हैं तो वो अलग तरीके से होती है। ठीक है दोस्तों, तो आप मुझे, अ, जैसे तीस तक इकतीस की है तो सत्ताईस अट्ठाईस तक कंफर्म कर दीजिए। उसके अलावा अब मैं, मेरे पास कैंडिडेट अगर दस कैंडिडेट हो जाते हैं तो उसके ऊपर मैं नहीं ले पाऊँगा, क्योंकि दस बारह कैंडिडेट से ज़्यादा फिर ट्रेनिंग में सही से हम किसी चीज़ों को डिस्क्राइब नहीं कर पाते हैं, क्योंकि जैसे ज़्यादा कैंडिडेट होने के बाद कोई कुछ बोलेगा, कोई कुछ बोलेगा तो टाइम काफ़ी ज़्यादा हो जाता है और हमारे पास शॉर्ट टाइम होता है दो दिन का। Thanks दोस्तों।